हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. Dales के कोन ऑफ एक्सपीरियंस जो टॉपिक है उसके बारे में बात करेंगे। बहुत शॉर्ट एंड क्रिस्प तरीके से बात करेंगे तो आपको, ताकि आपको जो है एग्जाम में ये पॉइंट याद आ सके, क्योंकि ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है और जो कि आपको याद रखनी पड़ेगी। सो वो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ही हम शॉर्ट और क्रिस्प वीडियोस में इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हैं। So this is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोज इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जो आप InculcateLearning को कर सकते हैं। तो जब हम डेल के कोन ऑफ एक्सपीरियंस की बात करते हैं, जैसे कि इसका नाम ही बता रहा है कोन ऑफ एक्सपीरियंस, यानी कि ये कुछ कैटेगरीज देंगे, यानी और उसमें ये बोल रहे हैं कि एक्सपीरियंस के बेसिस पे आप कैसे जो है चीजें या लर्निंग प्रोसेस जो है वो कैसे सीखते हैं। तो ये मॉडल जो है वो बहुत सारी थियरीज या फिर जो इंस्ट्रक्शनल इंस्ट्रक्शनल डिजाइन या लर्निंग प्रोसेसेस हैं उनको इंक्लूड करता है। ये जो कोन ऑफ एक्स, मतलब इन्होंने काफी कुछ एक्सपेरिमेंट्स देख के करके थियरीज के बेसिस पे, सो उन सब बेसिस पे ये कोन ऑफ एक्सपीरियंस इन्होंने दिया है। 1916 में एडगर डेल ने दिया था। आपको ये नाम याद रखना है कि कोन ऑफ एक्सपीरियंस किसने दिया है, क्योंकि कई बार नेट में या ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। सो, इन्होंने क्या किया, that learners retain more information by what they do as oppose to what is heard, read और ऑब्जर्व्ड। यानी कि आप कोई चीज देख रहे हैं या सुन रहे हैं या आप पढ़ रहे हैं, उसकी बजाय आप ज्यादा इंफॉर्मेशन को रिटेन कब कर पाएंगे, ये जो मेमोरी के जो पार्ट्स हमने पढ़े हैं, रिटेन, रिकॉल, ये उनमें से पहला ही स्टेप है। तो वो क्या है, रिटेन, कि आप रिटेंशन पहला स्टेप नहीं है, सॉरी, है रिकॉल के बाद कि आप जितना रिटेन कर पाएंगे उतना ही तो रिकॉल कर पाएंगे ना। तो वो रिटेंशन पावर कितनी है वो किस पे डिपेंड करेगा, वो ये बोल रहे हैं कि आप जब करके देखते हैं कोई चीज तो लर्निंग बाय डूइंग जो है उसको ये क्या कर रहे हैं, सबसे ज्यादा अहमियत दे रहे हैं अपने कोन ऑफ एक्सपीरियंस में, कि जितना ज्यादा रिटेन आप सुन के, देख के या पढ़ के नहीं कर पाएंगे, उतना ज्यादा आप उस काम को करके या लर्निंग बाय डूइंग जो है वो क्या होएगी, एक बेटर ऑप्शन होगा। उनके जो रिसर्च है इस चीज से रिलेटेड, उसी की वजह से फिर कोन ऑफ एक्सपीरियंस जो है वो वहां पे आता है पिक्चर में। आज की अगर बात करें तो जो लर्निंग बाय डूइंग है उसको हम एक्सपीरियंशियल लर्निंग या एक्शन लर्निंग के नाम से भी जानते हैं। अब लर्निंग बाय डूइंग के दूसरे नाम जो है वो ज्यादा पॉपुलर धीरे धीरे हो रहे हैं। ये है कोन ऑफ एक्सपीरियंस या लर्निंग पिरामिड इसको बोल देते हैं, जिसमें ये बोलते हैं ये जो परसेंटेज दिखा रखी है ये रिटेंशन की दिखा रखी है। जैसे लेक्चरिंग में कोई रिटेंशन नहीं होती कि टीचर जो है आपको आके लेक्चर देके चुपचाप चले गए बस। सो उस चीज की रिटेंशन आप में बहुत कम रहेगी। आप पढ़ते हैं एज कंपेरिजन टू लेक्चरिंग 10%, फिर ऑडियो विजुअल के आप दो सेंसेस इन्वॉल्व हो रहे हैं कि आप सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं, सो रीडिंग के कंपेरिजन में ज्यादा हो जाएगा ये जो रिटेंशन रेट है। फिर डेमोन्स्ट्रेशन कि आपके सामने कोई चीज करके दिखाई जा रही है लाइव, फिर है डिस्कशन या फिर प्रैक्टिस डूइंग और टीच अदर्स। तो जब आप दूसरों को पढ़ाते हैं तो आप उसके बाद, तभी तो बोलते हैं ना कि सेमिनार जब आप देते हैं तो आप बेटर तरीके से उस टॉपिक को याद रख पाते हैं क्योंकि उसकी रिटेंशन पावर ज़्यादा है। आपने बहुत बार वो टॉपिक, आप उस बहुत बार उस टॉपिक से गो थ्रू हुए होते हैं, तब जाके जो है आप दूसरे की सेटिस्फेक्शन, दूसरे को सेटिस्फाई कर पाते हैं उन क्वेश्चन या उनकी क्वेरीज से रिलेटेड। तो जब आप दूसरों को टीच करते हैं उस टाइम पे इन्होंने सबसे ज्यादा क्या बोला है, रिटेंशन जो है वो आपकी रहेगी। तो ये सीरीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। अगर एक्चुअल की बात करें तो जो उन्होंने दिया था वो कुछ इस तरीके का दिखता था, जिसमें वो बात करते हैं, जैसे हमने बोला था ना पहली लाइन में जब हम कोन ऑफ एक्सपीरियंस की बात कर रहे थे कि इन्होंने बाकी थियरीज और बाकी चीजों को भी इंक्लूड किया है। सो वही चीज यहाँ पे है कि डायरेक्ट पर्पसफुल लर्न एक्सपीरियंस, यानी कि आप रियल एक्सपीरियंस कर रहे हैं उस चीज को, ठीक है। तो इसमें क्या आ गया, 90% of what they do as they perform a task. तो जब आप उसमें टास्क परफॉर्म कर रहे हैं तो उसका 90% आप रिटेन कर लेते हैं, आपको वो एक्सपीरियंस याद रहता है कि उस टाइम पे आपने क्या फील किया था। मॉडल और साइमुलेट एन ए रियल एक्सपीरियंस, इसमें भी वही चीज आ जाती है कि एनालाइज, डिजाइन, क्रिएट और इवेलुएट कर सकते हैं आप चीजों को, क्योंकि आपने वो करके देखी है। अब वो करके देखी है में एक तो होता है कि आपने कोई एक्सपीरियंस खुद किया है, एक है कि जैसे रोल प्ले हो रहा है या फिर आप राइट कर रहे हैं, कुछ लिख के देख रहे हैं। कई बार टीचर्स बोलते हैं ना स्कूल में कि लिख के देखना चाहिए, तो उसका क्या है, 70% जो आप कहते हैं या लिखते हैं उसका आप याद रख पाते हैं। तो सबसे ज़्यादा जब आप खुद करते हैं उस चीज़ को, उसके बाद जो है आप जब लिख के देखते हैं या राइट करते हैं, 50% जो आप सुनते हैं या देखते हैं, ठीक है, 30% जब आप देखते हैं, 20% जब आप सुन रहे हैं या 10% जब आप रिटेन करते हैं जब आप पढ़ रहे हैं। तो एक पैटर्न आपको इसमें दिखेगा कि जैसे जैसे आपके जो, अ, इन्वॉल्व्ड सेंसेस इंक्रीज हो रहे हैं वैसे वैसे आपकी रिटेंशन पावर इंक्रीज हो रही है। जैसे आप रीड कर रहे हैं तो आप सिर्फ देख रहे हैं उसको और पढ़ रहे हैं, ठीक है। हियर में आप सुन रहे हैं, सी में देखना हो गया कि देखने वाली चीजें या जो विजुअल चीजें वो आपको कंपैरेटिवली ज्यादा याद रहेंगी। तो ये परसेंटेज रिटेंशन की इंक्रीज करती जाएगी और लास्ट में जब आप एक्चुअल में कंप्लीटली उस टास्क में इन्वॉल्व्ड हैं वो क्या हो जाएगा, 90% रिटेन आप उसको कर पाएंगे। सो ये जो है वो क्या है, कोन ऑफ एक्सपीरियंस है। I hope आपको ये समझ आया होगा, कुछ ना समझ आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। So this was all about today, thank you so much for watching.